केंद्र की मोदी सरकार को आज 4 साल पूरे हो गए हैं और इस मौके पर बीजेपी नेता और मंत्री पूरे देश में सरकार की उपलब्धियां गिनाएंगे। जन जन तक बीजेपी सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी देना उनका लक्ष्य है। पीएम मोदी इस दिन ओडिशा के दौरे पर रहेंगे, जहां वो कटक में एक जनसभा को संबोधित करते हुए सरकार के कामकाज का बखान करेंगे और सरकार के 4 साल का हिसाब देशवासियों के सामने रखेंगे। वहीं राजधानी लखनऊ में भी बीजेपी ऑफिस में सीएम योगी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। यूपी के सभी जिलों में जिला प्रभारी मंत्री मोदी सरकार की उपलब्धियां गिनाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जन जन तक पहुंचाई जाएंगी सरकार की उपलब्धियां। यहां केंद्र सरकार के 4 साल पूरे होने की ये उपलब्धियां गिनाई जाएंगी। साफ नीयत और सही विकास, ये है बीजेपी का नारा। 4 साल पूरे होने पर केंद्र सरकार अपनी उपलब्धियां लगातार गिनाने में लगी हुई है, इस नारे के साथ कि साफ नीयत और सही विकास। बता दें आपको, केंद्र की बीजेपी सरकार ने अपने 4 साल पूरे कर लिए हैं और इसी के चलते लगातार बीजेपी में खुशी की लहर है। जगह जगह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। जहां पीएम मोदी ओडिशा के दौरे पर रहेंगे, तो वहीं उत्तर प्रदेश में प्रदेश के लगभग सभी जिला अधिकारी, बीजेपी से जुड़े नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाएंगे। केंद्र सरकार के 4 साल पूरे होने पर बीजेपी का अब एक ही नारा है, साफ नीयत और सही विकास। तो जहां एक तरफ बीजेपी में खुशी की लहर है, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष लगातार बीजेपी को घेरने में भी लगा है। कांग्रेस का आरोप है कि मोदी सरकार ने जो चुनावी वायदे किए थे वो अभी तक पूरे नहीं कर सकी है और देश ने किसान और नौजवानों के साथ धोखा किया है। इस दौरान राजधानी लखनऊ में प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केंद्र और राज्य सरकार की नाकामियां गिनाएंगे। कांग्रेस का ये प्रदर्शन राष्ट्रव्यापी स्तर पर रहेगा। केंद्र सरकार ने छलावा किया है। केंद्र के 4 साल के कार्यकाल पर कांग्रेस प्रदर्शन करेगी। जिला स्तर से लेकर के राष्ट्रव्यापी स्तर पर यह प्रदर्शन रहेगा। केंद्र सरकार के कामकाज से कांग्रेस नाराज है और उसका कहना है कि केंद्र सरकार ने जनता के साथ छलावा किया है। तो केंद्र के 4 साल के कार्यकाल पूरे होने पर कांग्रेस का प्रदर्शन, जिला स्तर पर कांग्रेस का प्रदर्शन।
इन 4 साल के पूरे होने पर कांग्रेस इस दिन को राष्ट्रव्यापी विश्वासघात दिवस के रूप में मना रही है। उसका कहना है कि बीजेपी सरकार ने आम जनता को ठगा है, उनके साथ विश्वासघात किया है। जिला स्तर पर कांग्रेस लगातार बीजेपी को घेरने की कोशिश में। मोदी सरकार को आज 4 साल पूरे हो गए हैं। बीजेपी नेता शहनवाज हुसैन ने इन 4 सालों को स्वर्णिम बताया है, तो कांग्रेस नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया और एसपी नेता आजम खान ने मोदी सरकार के 4 साल के कार्यकाल को बेहाल बताया है।
ये 4 साल हिंदुस्तान के तारीख में सोने के अक्षर से लिखे जाएंगे। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने अच्छा शासन दिया है और गरीबों की चिंता की है, किसानों की चिंता की है, युवाओं की चिंता की है, महिलाओं की चिंता की है। इस देश को आगे बढ़ाने का काम किया है। देश आगे बढ़ रहा है, देश तरक्की कर रहा है, पूरे दुनिया में भारत का डंका बोल रहा है। और 4 साल के बाद जो अगला 1 साल है, सब उपलब्धियों का साल होगा। और फिर 2019 में जनता हमारे काम पर मोहर लगाकर नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाएगी।
मैं तो कहता हूं कि 4 साल पूरा देश बेहाल। तो इनके वादे हैं घमासान के, और असलियत देखने के लिए कोई जमीन पर उतरे इनके नेता, संतरी, मंत्री, तंत्री, तभी तो मालूम पड़े कि क्या स्थिति उत्पन्न हुई है देश में। आज देश की जनता पूरी तरह से उकता गई है, इसका मुझे पूरा विश्वास है।
गोश्त का व्यापार बढ़ गया, विदेशों में जाने वाले गोश्त की तादाद 1.5 गुना हो गई। अब क्योंकि भाजपा के लोग ही ये काम कर रहे हैं, लिहाजा अब रोक कौन सकता है। 15 से 20 लाख रुपए देने का वायदा किया था, वो सारे देशवासियों को मिल गया। जाति और धर्म के नाम पर मरने वालों की तादाद बहुत बढ़ गई। दलितों और अल्पसंख्यकों का जीना दूभर कर दिया गया। भाजपा का ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, बहुत बड़ी उपलब्धि है।
और इस खबर पर हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे संवाददाता रजनीश पांडे। रजनीश, मोदी सरकार को आज 4 साल पूरे हो गए हैं, पूरे देश में बीजेपी जश्न मना रही है। यूपी बीजेपी का आज क्या कार्यक्रम है?
देखिए, आज हर एक प्रदेश में बीजेपी जश्न मना रही है, क्योंकि इनका जो भी होता है इस प्रकार का कार्यक्रम उसको एक लोग इवेंट का रूप दे देते हैं। आज जो कार्यक्रम है 2:30 बजे प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडे और प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और सरकार की उपलब्धि बताएंगे कि हमारे एनडीए सरकार की 4 साल में क्या क्या बड़ी उपलब्धि रही है।
जी
जी ऐश्वर्या,
रजनीश, जिस तरह से विपक्ष सरकार के 4 साल के कार्यकाल पर हमलावर है, उससे कहीं ना कहीं बीजेपी की राह आने वाले दिनों में आसान तो बिल्कुल नहीं दिख रही है।
देखिए ऐश्वर्या, ये अंदाजा लगा लेना, लेकिन सही चीज है कि लगातार अब वो चूंकि सत्ता में पार्टी है तो अपने 4 साल के कामों का बखान कर रही, वही विपक्षी पार्टियां जो भी उसकी विपक्षी पार्टी है, चाहे कांग्रेस की बात की जाए, चाहे अदर अदर स्टेट में उसकी अलग अलग विपक्षी पार्टी है।
जी
अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो सुबह अखिलेश यादव ने ट्वीट करके इनके 4 साल के कार्यकाल का मजाक उड़ाया था। वहीं कुछ देर पहले राष्ट्रीय अधिवेशन में मायावती ने पूरी तरीके से इनके कार्यकाल पर ही सवाल उठा दिया। उन्होंने साफ कहा कि जो भी इनका फैसला रहा, जीएसटी का फैसला रहा हो या गरीबों के जो योजनाएं बनती है उसको लेकर रहे, इनके फैसले अब परिपक्व है। कहीं ना कहीं उन्होंने भी कटघरे में खड़ा किया। तो मैंने पहले ही आपसे कहा कि देखिए, सरकार का काम होता है अपने कामों का बखान करना और विपक्षी पार्टियों का काम होता है उस पर सवाल उठाना। चूंकि 2019 बहुत दूर नहीं है तो विपक्षी पार्टी को भी लगता है कि 4 साल में इन्होंने बहुत कुछ खास नहीं किया और सत्ता में बैठी पार्टी भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि 60 साल बनाम 4 साल, एक उनका यह भी नारा मार्केट में आया है कि जो पार्टी 60 साल में नहीं कर पाई उन्होंने हमने 4 साल में किया।
जी
तो कुल मिला के वही है, सत्ता की पार्टियां इवेंट के तौर पर इसको प्रचार कर रही है। और सबसे बड़ी चीज है कि जो इनके प्रभारी मंत्री है, जो बड़े बड़े नेता है, वो जिलों में जाएंगे और सरकार की जो भी इनकी खास रही है, उज्जवल योजना रही है, चाहे बैंकों में खाता खोलने की बात रही, जो भी रहेंगे उसको मीडिया के सामने मुखातिब हो गया, मीडिया के माध्यम से, अखबार, प्रेस, टीवी चैनल के माध्यम से जनता के बीच जाएगा। वहीं यहाँ हुआ मायावती में जो अंदेशा लगाया जा रहा था कि सरकार के कार्यकाल 4 साल, लेकिन आज बसपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है, उन्होंने टीवी और प्रिंट मीडिया के माध्यम से देश में भी संदेश दिया और अपने कार्यकर्ताओं को भी बताया कि ये सरकार पूरी तरीके से फेल है, आप लोग जनता के बीच जाइए और जो इन्होंने काम नहीं किया इनकी कारगुजारियों को जनता के बीच रखिए आप लोग। जी
रजनीश, सबसे बड़ा मुद्दा एक पेट्रोल और डीजल की बढ़ी हुई कीमतें भी बनी हैं। मायावती ने साफ कह दिया है कि अगर पेट्रोल और डीजल की कीमतें सरकार ने अब और बढ़ाई तो वो इसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन करेगी। ये भी बीजेपी के लिए एक बड़ी ही चिंता की बात है।
देखिए, बसपा का अतीत ऐसा रहा है कि कभी ये लोग सड़क पर उतर के प्रदर्शन नहीं किए हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रेस रिलीज। हालांकि मायावती ने यह बात कहा है पेट्रोल डीजल के खिलाफ, सरकार के खिलाफ आंदोलन करेंगी तो अच्छी बात है, अच्छी पहल होगी, लेकिन लगातार जो आंकड़ा आ रहा है, लगातार सरकार के भी माथे पर चिंता का बल है। आज कांग्रेस की बात की जाए तो वो विश्वासघात दिवस मनाने जा रही है। सीधा सीधा आरोप है कि जो सरकार ने वादा की थी आने से पहले जनता के भी, इन्होंने विश्वासघात किया। तो वही चीज है कि सरकार पर विपक्षी पार्टियां हमलावर है, वो कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ रही है तो इनके जो काम है उस पर सवाल न उठाया जाए। और सत्ता पक्ष को भी लगता है कि जो हमने काम किया वो लोगों के बीच लेके जाएंगे। और जो 60 साल बनाम 4 साल का जो रोज नए नारे बनाए जा रहे हैं, उनको भी लगता है कि इस नारे के दीवा स्वप्न से फिर में हमारी फिर से सत्ता में वापसी हो सकती है। जी।
जी, तो लगातार विपक्ष बीजेपी को घेरता हुआ। धन्यवाद रजनीश आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस तमाम जानकारी के लिए।